अभी तीन चार साल पहले आपके महाराष्ट्र में और आंध्र प्रदेश में बहुत बड़े आत्महत्या हुए किसानों के। जो जानकार लोग यहाँ पर बैठे हैं, मैं उनको खुला कहना चाहता हूँ, किन लोगों ने आत्महत्या की है? जिन्होंने जमीन के ऊपर अत्याचार करके, जुआ खेल के, एक ही फसल डालकर करोड़पति बनने का सोचा है, उसी का करोड़पति का संपत्ति लुट गया और वो आत्महत्या करके मर गया। अगर आप तीन चार प्रकार का वस्तु डालिए, नेचर है, तीन चार साल में कोई ना कोई एक फसल आपको हाथ देगा, लेकिन बाकी दो फसल आपको जिंदा रखेंगे। इसीलिए मल्टी क्रॉप की कृषि, अन्यान्य चीज़ों का उपज वहाँ की मिट्टी, धरती, परिसर के आधार पर निर्माण करना, ये हमारी है। दूसरा, हम लोग आज सब सरकार के तरफ देखना चाहते हैं, हर चीज़ को सरकार को गालियाँ देते हैं। मेरे मुझे मालूम है हमारे स्कूल के एक ग्राउंड में जब हम जाते थे तो एक छोटा सा पत्थर ऊपर आया था। कुछ लोग वॉकिंग आते थे, एक प्रोफेसर थे, वो वॉकिंग आते थे। एक दिन आकर वो कहे, पाटिल जी मैं दो तीन महीने से यहाँ से घूम रहा हूँ, ये पत्थर ऊपर आया है थोड़ा, इसको जरा आपके वॉलंटियर बच्चों को बोलकर इसे निकालने लगाओ। लेकिन ये प्रोफेसर नहीं सोचता कि ये जब पैर को चोट लगती है, कई लोगों को लगती है, तो वो स्वयं निकाल सकते थे कि नहीं, लेकिन काम दूसरा करे हम आराम करें, ये आ गया है। और अपनी दुर्भाग्य से अपनी देश की राजनीति इस देश के नागरिकों को निकम्मा बनाने की राजनीति बन रही है। वोट के कारण सत्ता में बैठने के लिए थोड़े दिन के लिए ये आनंद ले सकते हैं, लेकिन बहुत दिन ये आनंद नहीं मिलने वाला है। जो इसी प्रकार के आनंद में जाकर आज जो कंगाल बनने के स्थिति में अमेरिका आके खड़ा है, वैसी स्थिति हमारी देश की न बने, हमारा डिपेंडेंसी सरकार पर न चले। गोविंदाचार्य जी कहते हैं, सरकार को निर्माण करने से विनाश करने का ताकत ज़्यादा होता है, निर्माण करने का बहुत कम ताकत होता है, लेकिन विनाश करने में उसकी बड़ी ताकत होती है। अन्ना हजारे को एक दिन में ठिकाने लगा दिया, रामदेव जी को एक दिन में ठिकाने लगा दिया। कितना बड़ा सपना देखने वाला अरविंद केजरीवाल अगर वैसा ही भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ा होता तो और दस बीस साल लड़ा होता, लेकिन उसको भी ठंडा कर दिया। तो ये राजकीय सत्ता जो ऐसी होती है। दूसरी तरफ समाज के लोगों को बैठे जगह एक रुपये किलो अनाज देंगे, दो रुपये किलो देंगे, हम साबुन भी देंगे, तेल भी देंगे, बच्चों को बोलते तुम्हारा ड्रेस भी देंगे, किताब भी देंगे, बाइसिकल भी देंगे, खाना भी देंगे। फिर सब सरकार देंगे तो बच्चे माँ बाप को क्यों प्यार करें, माँ को माँ क्यों करे? वो भी प्यार छीन गया तो फिर ये भारत रहेगा कैसे?
इसे हमें सोचना होगा और इस सच्चाई के आधार पर, इस वास्तविकता के आधार पर हमें अपने बच्चों का भरण पोषण करना होगा। अपना हाथ जगन्नाथ हमने कहा है, इस मुट्ठी में जो ताकत है इसको दुनिया का कोई ताकत आंक नहीं सकता है। जितना मजबूती से मुट्ठी बांधेंगे उतना इसका ताकत बढ़ेगा, जितना कमजोर मुट्ठी रहेगा और कमजोर मुट्ठी से किसी को मारेंगे तो हमारी उंगलियां टूटेंगी, शत्रु को कुछ नहीं होगा। मुट्ठी मजबूत रहेगा तो हम पत्थर को भी फोड़ सकते हैं। तो ये अंदर की ताकत को बढ़ाना, लेकिन अंधानुकरण के इस युग के अंदर हम केवल दूसरों के कॉपी करते करते अपना ओरिजिनल चीज को खोकर एक प्रकार का विचित्र स्थिति में हमारे देश के अंदर हम आके खड़े हैं। और आजकल के राजनीति तो मैं नहीं कहना चाहता हूँ कि इधर दो तीन साल के अंदर इतना गिर गया है कि कोई किसी पर विश्वास नहीं, कोई भी आदर्श व्यक्ति नहीं, किसी के तरफ ये आदर्श ऐसे बताने लायक आज देश में नहीं बचे हैं। सबको नंगा करने का कोशिश किया जा रहा है। यह एक स्वस्थ देश के लिए, स्वस्थ समाज के लिए अच्छा नहीं है। समाज के बल पर सरकार चलना चाहिए, समाज शक्तिशाली चल होना चाहिए, उससे अच्छा धर्म शक्तिशाली होना चाहिए। समाज और धर्म अच्छा रहेगा तो सत्ता अपने आप ठीक रहेगा। लेकिन हमने तो अपनी सारी शक्ति सत्ता वालों के हाथ में देकर हाथ पसार के बैठे हैं। पानी नहीं आ रहा है, म्युनिसिपालिटी को गालियां दो, बस टाइम पर नहीं आया तो बस डिपो वालों को गालियां दो, गली सफाई नहीं हुआ तो म्युनिसिपालिटी को गालियां दो। सब एक दूसरे के नस सर पर नारियल फोड़ने पर तुले हुए हैं। कोई भी अपना मोहल्ले का, अपना घर का, अपना बच्चों का, अपना समाज का, अपना देश का जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार नहीं है। हमने अपनी सारी चीज़ सरकार के पास गिरवी रखने का एक बहुत बड़ा गलत काम किया है। इससे इस देश को बचाना है, विकेंद्रित व्यवस्था होना है, छोटे-छोटे उद्योग होना है और इंसान को इस प्रकार का घटिया सोच से बाहर निकालना है।